Reet की विज्ञप्ति कब आएगी, Reet का सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा, Reet के बाद जो सेकंड एग्ज़ाम होगी उसका सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा, उसमें बदलाव क्या क्या रहेंगे, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, उन सभी को लेकर गाइस जो हमारे डाउट्स बने हुए हैं, हमें इंतजार है एक अपडेट का। और अपडेट गाइस कल एक अपडेट आई थी जो कि मैंने आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया था, बट अभी देखिए यूट्यूब से काफ़ी सारे कमेंट्स देखने को मिल रहे हैं कि अभी भी कोई अपडेट आई है या नहीं आई है, क्योंकि उन्होंने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं कर रखा है तो उनको अपडेट वहाँ पर नहीं मिली है। तो गाइस आपको क्या करना है, टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना है ताकि ऐसी हर एक अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे और आपके सारे डाउट्स यहाँ पर दूर होते रहें। अब देखिए अभी सिलेबस जारी नहीं हुआ है और हम पूर्वानुमान के तौर पर यहाँ पर वीडियोस बनाएं तो आपका भी इसमें टाइम वेस्ट होता है और हमारा भी यहाँ पर नुकसान होता है, क्योंकि गलत छवि यहाँ पर बनती है। क्योंकि मैं अनुमान में तो कुछ भी लगा दूंगा और अगर वो बात ठीक यहाँ पर नहीं निकलती है तो आप ही कहोगे कि यार ये तो गलत फेक चैनल है, चैनल पर वीडियोस जो है ठीक नहीं है। तो इस तरह की वीडियोस से हमें गाइस बचना है, मैं भी बचता हूँ और आपको भी बचना है, क्योंकि देखिए कम से कम हमारा टाइम वेस्ट इन सब में होना चाहिए और हमारा जो हमें जो जिस जानकारी के लिए हम उस वीडियो पे क्लिक करते हैं तो वो जानकारी हमें पूरी कंप्लीट वहाँ पर मिलनी चाहिए, तभी उस वीडियो का मतलब होता है। तो इसी को लेकर गाइस इस वीडियो में मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि क्या अपडेट आई है, बट आपको टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना है ताकि ऐसी हर एक अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे और आप मतलब एक्टिव रहें, आप जो है अपनी तैयारी पर पॉजिटिव वे में वहाँ पर करते रहें, क्योंकि तैयारी अभी हमारी लगभग ठीक चल चल रही है। सभी से काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेजेस आते रहते हैं कि तैयारी ठीक चल रही है, कोई दिक्कत उनको तैयारी में नहीं है। बट सिलेबस की गाइस यहाँ पर मैं आपको बताऊँ तो सिलेबस में ज़्यादा कुछ बदलाव हमें देखने को नहीं मिलेगा, तो आपको जो पुराना सिलेबस है उसी के आधार पर अपनी तैयारी कंटिन्यू रखनी है। और सिलेबस में बदलाव होगा तो भी होगा यार, कुछ दो चार टॉपिक्स हर बार चेंज होते हैं, तो इस बार भी दो चार टॉपिक्स का ही फ़र्क हमें देखने को मिल सकता है, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होंगे। तो अपडेट मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। बैठक में गाइस निर्णय अभी तक कंफर्मेशन नहीं हुआ है, जो बैठक हुई थी उसको लेकर भी काफ़ी सारे कमेंट देखने को मिल रहे हैं। बैठक में अभी तक भी गाइस कुछ भी साफ यहाँ पर स्पष्ट नहीं हुआ है, तो उसको लेकर गाइस अप्रैल के फर्स्ट वीक में हमें अपडेट मिल सकती है सिलेबस वगैरह की विज्ञप्ति की, तो जल्द जारी होगी Reet 2022 की विज्ञप्ति। शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला ने बोले नकल रोकने के लिए सरकारी इमारतों में बनाए जाएंगे परीक्षा केंद्र। एग्जाम सेंटर्स का गाइस अब जो पिछली Reet 2021 की हम यहाँ पर बात करें तो Reet 2021 में ज़्यादातर जो चीटिंग वगैरह हुई थी वो गवर्नमेंट जो इमारतें थी गवर्नमेंट कॉलेजेस वगैरह में जहाँ पर एग्जाम सेंटर थे वहाँ पर नहीं हुई थी। जो प्राइवेट कॉलेजेस में एग्जाम करवाई गई थी तो वहाँ पर क्या है प्राइवेट स्टाफ होता है, तो उन्हीं में सब में गए यहाँ पर फर्जीवाड़ा देखने को मिला था। तो उन्हीं सबको रोकने के लिए अब भर्ती में पारदर्शिता यहाँ पर बनाई जाएगी और एग्जाम सेंटर जो है गवर्नमेंट कॉलेजेस और गवर्नमेंट स्कूलों में यहाँ पर होने की पूरी पूरी संभावना है, ताकि एग्जाम में फर्जीवाड़ा इस बार कम हो, पारदर्शिता पूरी रखी जाएगी। बट एक बात गाइस आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि जो मेन जो चोरी हुई थी, जो मेन जो चोरी में हाथ था वो गवर्नमेंट अधिकारियों का ही था, क्योंकि शिक्षा संकुल से चोरी होना कोई छोटी बात यहाँ पर नहीं है। शिक्षा संकुल से चोरी होना मतलब गवर्नमेंट अधिकारियों का उसमें सीधा सीधा हाथ होना ही है। और इस बारे में गाइस आपका क्या विचार है कमेंट में मुझे ज़रूर बताना है। और आगे हम यहाँ पर बात करें तो कमेंट में तो आप सभी मेरे से भी ज्ञानी हैं सब, तो कमेंट में आप ज़रूर बता देंगे अपने हिसाब से क्या आपको लगता है कि क्या मामला इस बार रहने वाला है।
आगे यहाँ पर हम थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करें तो राजस्थान में तेईस चौबीस जुलाई को होने वाली Reet भर्ती परीक्षा की तैयारियां तेज हो गई है। सोमवार को शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला की अध्यक्षता में सचिवालय में बैठक हुई थी, जिसमें Reet के पाठ्यक्रम को तैयार करने के साथ ही भर्ती परीक्षा में नकल नकल रोकने के लिए लेकर के रणनीति तैयार की गई थी। रणनीति अभी क्या रहेगी इस बारे में कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है, तो वो अपडेट जैसे आएगी, अप्रैल का फर्स्ट वीक की अपडेट है कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में आएगी, तो वो उस पर भी हम डिटेल में डिस्कस यहाँ पर करेंगे। तो गाइस चैनल सब्सक्राइब आपको जरूर कर लेना है। तो आगे हम यहाँ पर बात करें तो शिक्षा मंत्री ने बताया कि राजस्थान में लाखों युवाओं का भविष्य जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा से जुड़ा हुआ है। ऐसे में भर्ती परीक्षा में पारदर्शिता बरतने के साथ ही परीक्षा का पाठ्यक्रम निर्धारित करने को लेकर के मंथन किया गया। जल्दी पाठ्यक्रम जारी कर दिया जाएगा, यानी कि अप्रैल फर्स्ट वीक में जारी होने की पूरी पूरी संभावना है। अगर अप्रैल के फर्स्ट वीक में जारी नहीं होता तो गाइस सेकेंड वीक तक तो जरूर से जारी यहाँ पर हो जाएगा। इस बार इस बार परीक्षा केंद्र जिला मुख्यालय के सरकारी भवन में ही बनाए जाएंगे ताकि किसी भी प्रकार की धांधली और भ्रष्टाचार को रोका जा सके। शिक्षा विभाग के मुख्य सचिव पवन कुमार गोयल ने बताया कि Reet परीक्षा 2022 के आयोजन को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, जिसके तहत प्रदेश भर में प्रदेश भर में जिला स्तर पर परीक्षा संचालन समिति का गठन किया जाएगा। इसकी अध्यक्षता जिले के कलेक्टर करेंगे, वहीं एसडीएम सॉरी एडीएम को नोडल अधिकारी बनाया जाएगा। इसके साथ ही जल्द ही सिलेबस को लेकर के विज्ञप्ति और भर्ती यहाँ पर जारी की जाएगी ताकि छात्र समय तय समय पर आवेदन कर जुलाई में होने वाली भर्ती परीक्षा में शामिल यहाँ पर हो सके। तो जल्दी ही गाइस विज्ञप्ति और भर्ती यहाँ पर हमें दोनों और सिलेबस वगैरह भी हमें देखने को मिलेंगे। अप्रैल के फर्स्ट वीक में पूरे पूरे चांसेस हैं, और अगर नहीं होता है अप्रैल के फर्स्ट वीक में तो सेकंड वीक में यहाँ पर हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। और हम सभी को उसी का इंतजार है, जैसे ही वो अपडेट आती है तो उस पर भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। टेलीग्राम पर मैं आपको पहले ही यहाँ पर पोस्ट कर दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेंगे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे। इसी इसी तरह की अपडेट्स जो है हम डिस्कस करते रहेंगे, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ।